Hello everyone and welcome to Achieve IAS. मैं हूं आपका दोस्त आकाश विजयरन और आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। ठीक है, फॉरेन पॉलिसी के बारे में हम लोग जो है आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फॉरेन पॉलिसी एक ऐसी फील्ड है, एक ऐसा डिसिप्लिन है जो हमेशा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहता है। ठीक है, तो उसी जो है फील्ड में आज हम डिस्कशन अपना करेंगे। ठीक है, तो 2020 जो अभी कुछ दिनों पहले ख़त्म हुआ है वो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के लिए, इंडिया के इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए काफ़ी चैलेंजिंग वो रहा। तो क्या चैलेंजेस रहे उनके बारे में भी बात करेंगे। और हम आज इस वीडियो में जो हमारा प्राइम फोकस रहेगा वो इस बात पर रहेगा कि 2021 जो नया साल हमारा स्टार्ट हुआ है, इस साल इंडिया की फॉरेन पॉलिसी कैसी रहनी चाहिए। ठीक है, इंडिया एंड the world के बारे में हम बात करेंगे इसमें। ठीक है, भारत के संबंधों के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये टॉपिक होने वाला है। ठीक है, in April 1963 about six months after the 1962 war with China. ठीक है, जब आपकी 1962 में आपकी वॉर हुई चाइना के साथ, ठीक है, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, उन्होंने एक उन्होंने जो है एक मैगज़ीन में एक उन्होंने एक आर्टिकल लिखा, ठीक है, जिसका नाम था चेंजिंग इंडिया। ठीक है, जिसमें उन्होंने जो है <clears throat> ये माना कि हमें जो है अपनी फ्रेंडली कंट्रीज़ के साथ जो हमारे रिलेशन है उनको एडजस्ट करने की ज़रूरत है। ठीक है, क्योंकि जो सिनेरियो था उस टाइम पे वो काफ़ी चेंज हो रहा था। ठीक है, जो एक्चुअलिटीज़ थी उस टाइम की वो काफ़ी चेंज हो रही थी। ठीक है, तो इस बात पे उन्होंने जोर दिया कि जो उन्हें जो है काफ़ी ज़्यादा चेंजेस जो एडजस्टमेंट्स है वो हमें अपनी फ्रेंडली कंट्री के साथ जो हमारे संबंध है उनमें हमें करने की ज़रूरत है, क्योंकि उस टाइम पे हमारी चाइना के साथ वॉर हुई थी। ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा जो है आ, आ, एक डिफीट का सामना हमें करना पड़ा था चाइना के साथ। ठीक है, तो वहीं उन्होंने फिर external aid inadequate measure की भी बात की। ठीक है, तो ये एक्सटर्नल एड इनएडुकेट मेजर क्या है इसके बारे में आगे ज़रूर बात करेंगे। ठीक है, तो अब आपका 2020 ख़त्म हुआ है। ठीक है, जो यहाँ पे नेहरू जी के टाइम पे जब हुआ था चेंजिंग एक्चुअलिटीज़, ठीक है, तो वही चेंजिंग एक्चुअलिटीज़ हमें 2020 में भी विटनेस करने को मिली। ठीक है, जिसको हम अपना बहुत अच्छा दोस्त समझते थे नेपाल, कहीं ना कहीं वहाँ से भी हमें जो है थोड़ा सा चैलेंज देखने को मिला, वहाँ से भी हमें थोड़ा बैकलैश देखने को मिला। ठीक है, तो सारी क्या क्या चैलेंजेस इंडिया ने 2020 में फेस की और क्या जो अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया के पास इस साल है 2021 में, ठीक है, तो उस बारे में हम लोग जरूर बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं हार्ड रियलिटीज़ की कि 2020 में 2020 में क्या क्या जो है इंडिया के लिए चैलेंज चैलेंजेस रहे। ठीक है, सबसे पहले आएगा China, China aims for top. ठीक है, सबसे पहले क्या है, चाइना। चाइना का पता है आपको इस साल क्या नेचर रहा है। ठीक है, सबसे पहले कोरोना वायरस वहाँ से स्टार्ट हुआ, मिस हैंडलिंग काफ़ी ज़्यादा की गई। उसके बाद जिन लोगों ने जो है, जिन कंट्रीज़ ने जो है चाइना के खिलाफ़ जो है इन्वेस्टिगेशन करने की बात की, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो या कोई और देश, ठीक है, वहाँ पर जो है उस, उसको जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान सहना पड़ा। ठीक है, हांगकांग में हमने देखा उन्होंने एक नया एक लॉ पास किया। ठीक है, वहीं हमने ताइवान में देखा कि ताइवान में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रप्शंस की, ताइवान स्ट्रेट में उन्होंने जो है अपना एयरक्राफ्ट कैरियर घुसा दिया, ठीक है, और और इंडिया के साथ बॉर्डर पर स्टैंड तो चल ही रहा है, ठीक है। तो ये सब जो है चाइना ने काफ़ी ज़्यादा किया, ठीक है। सबसे पहले थोड़ी बात करते हैं एक काफ़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ के बारे में, ठीक है। जो आपका चाइनीज़ जोडियक साइंस की अगर हम बात करें, ठीक है, चाइनीज़ जोडियक साइंस जो आपके राशिफल के जो आपके निशान होते हैं ना, राशिफल जो होता है, और उनकी अगर हम बात करें तो जो 2020 था वो था ईयर ऑफ रैट, मतलब चूहे का साल, ठीक है। और वहाँ पर एक कथा ऐसी है, ठीक है, जिसमें ये बताया गया है कि एक कंपटीशन था, in a competition held by Jade Emperor to decide the zodiac animals, ठीक है। अगर जोडिक एनिमल्स को डिसाइड करने के लिए जेड एम्परर ने एक कंपटीशन करवाया, ठीक है। The quick witted rat asked the ox to carry him across the river and jump down before the ox cross the finish line, ठीक है। तो क्या किया कि एक रैट थी, ठीक है, एक, एक चूहा था, उसने क्या किया, उन्होंने उसने एक ऑक्स को, एक बैल को ये कहा कि आप जो है आ, मुझे अपनी पीठ पे बिठा के जो है आप रिवर पार करवा दीजिए, ठीक है, रिवर के पार ले जाइए। लेकिन जैसे ही जो ऑक्स है, ठीक है, ऑक्स ने उसके बाद मान मान भी ली, ठीक है, ऑक्स ने जो है उसको अपनी पीठ पे बिठा लिया रैट को, और वो उसको रिवर के पार ले जाने लगा, ठीक है। तो जैसे ही जो ऑक्स है वो फिनिशिंग फिनिशिंग लाइन को क्रॉस करने लगा, वैसे ही रैट ने जंप मार के ऑक्स से पहले जो है फिनिशिंग लाइन क्रॉस कर दिया, ठीक है, जिसकी वजह से जो रैट था वो आपका सबसे पहला एक जोडिक जोडिक एनिमल बन गया, ठीक है। तो 2020 की अगर हम बात करें तो चाइना जो है, चाइना ने जो है एक रैट की तरह ही बिहेव किया है, ठीक है। वो कैसे बिहेव किया है वो अगर हम हम आगे जो है इसको डिस्कशन डीप में करेंगे तो हम ज़रूर पता लगाएंगे, ठीक है। A country which under President Xi Jinping since 2013 had been consolidating its global influence, ठीक है। पता आपको ग्लोबल इन्फ्लुएंस अपनी बढ़ाने की पूरी पूरी कोशिश चाइना की लगी हुई है। चाइना यही ट्राई कर रहा है कि जल्दी से जल्दी जो लीडरशिप, जो एक लीडरशिप का जो रोल अमेरिका के पास था वो रोल जो है अब चाइना के पास आ जाए, ठीक है। तो कोरोना वायरस सबसे पहले बात, ठीक है, कोरोना वायरस का जो सोर्स था वो यहीं से था, ठीक है, वुहान से स्टार्ट हुआ था। अब कहाँ से हुआ था, ये वेट मार्केट से हुआ था या कोई और इसका ओरिजिन था, कोई और इसका रीज़न था, तो वो हो, वो तो अब कोई इन्वेस्टिगेशन अगर ढंग से की जाएगी तो उसमें पता लग सकता है, वरना फिर I don't think कि कोई तरीका है, ठीक है। The Indo Pacific was its playground, ठीक है। इंडो पैसिफिक में हमें काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स देखने को मिली चाइना की तरफ से, ठीक है। साउथ चाइना सी में जो था चाइना चाइना का एग्रेशन, ठीक है, वो हमें देखने को मिला, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा आइलैंड्स पे जो है चाइना का डिस्प्यूट देखने को मिला बाकी के साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के साथ, ठीक है। वहीं जापान के साथ सेंकाकू आइलैंड्स पे हमें देखने को मिला, ठीक है। ये सब जो है चाइना ने इस साल पूरे साल किया, मतलब जो लास्ट ईयर आपका पास हो गया है अभी, ठीक है, उसमें किया, ठीक है। वहीं मई में हमारा बॉर्डर पे स्टैंड ऑफ स्टार्ट हुआ चाइना के साथ, वो अभी तक लगातार चल रहा है। गलवान वैली पे हमें क्लैश देखने को मिला जहाँ पर हमारे बीस जवान वीर गति को प्राप्त हुए, ठीक है। So while it was infected with the virus first, it claim to be the first to overcome it, ठीक है। सबसे पहले जो आपका जो वायरस आया था सबसे पहले आपका चाइना में ही आया था, लेकिन सबसे पहले जो ख़त्म हुआ वो भी आपका चाइना में ही हो गया, ठीक है। चाइना ने सबसे पहले जो है इसको टैकल कर लिया, ठीक है। तो ये वही प्रोवर्बियल रैट वाली बात हो गई ना, चूहे वाले, चूहे ने भी तो ऐसे किया था।
कि पहले ही लाइन क्रॉस कर दी थी, ठीक है, और लेकिन काम किसने किया, ऑक्स ने किया, लेकिन लाइन किसने क्रॉस की, रैट ने की, ठीक है। तो कहीं ना कहीं चाइना ने जो किया ये रैट वाला काम ही किया, ठीक है। तो नेक्स्ट है ट्रंप अमेरिकन्स, ठीक है। तो अब अगर बात करें <clears throat> कि अमेरिका की तरफ से बात करें तो अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका में आपको पता है पिछले चार सालों से डोनाल्ड ट्रंप जो है वहाँ के प्रेसिडेंट थे, ठीक है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत सारे मल्टीलेटरल एग्रीमेंट्स और इंस्टीट्यूशंस में से जो है यूएस को विड्रॉ करवा लिया, ठीक है। चाहे वो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट हो, चाहे वो आपकी ईरान न्यूक्लियर डील हो, चाहे आपका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हो, ठीक है। इन सब में से जो है डोनाल्ड ट्रंप ने यूएसए को विड्रॉ कर लिया, जिसके बाद ये इंस्टीट्यूशंस काफ़ी ज़्यादा वीक हो गई। ईरान डील तो ऑलमोस्ट डेड हो चुकी है, ठीक है। और क्लाइमेट एग्रीमेंट सब लोग इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, लेकिन यूएसए का सपोर्ट जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ जो पहले से ही इतना वीक था, ठीक है, अब अगर अगर अमेरिका ने उसमें से विड्रॉ कर लिया है तो कहीं ना कहीं उसकी फाइनेंसिंग पर जो है एक ख़तरा आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक ख़तरे वाली बात है, ठीक है। एक काम जो सबसे सही किया डोनाल्ड ट्रंप ने वो किया चाइना को टारगेट करने का, ठीक है। अगर चाइना को जो है यूएस की तरफ से इतना टारगेट नहीं किया जाता तो जो अग्रेशन चाइना का है ना वो कहीं ना कहीं एक और अलग ही लेवल पर रहता, ठीक है। तो ये काम बहुत अच्छा किया। और तो ये जो टर्म आप देख आप टर्म देख रहे हैं ना ट्रंप अमेरिकन्स, ठीक है, ये काफ़ी सिग्निफिकेंट टर्म है ट्रंप अमेरिकन्स, ठीक है। हमारे जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं, ठीक है, जो फॉरेन जो हमारे फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी थे विजय गोखले साहब, ठीक है, तो उन्होंने ये बात कही थी कि जो यूएस है अब वो आपका ट्रंप अमेरिकन्स से आपका डिफाइन किया जाएगा, ट्रंप अमेरिकन्स के थ्रू, ठीक है। अब प्रेसिडेंट अमेरिका में कोई भी आ जाए, चाहे जो बाइडन आ जाए चाहे चाहे डोनाल्ड ट्रंप रह जाए, ठीक है, लेकिन जो पॉलिसीज़ रहेंगी ना वो आपकी रहेगी ट्रंप अमेरिकन्स के बेसिस पे, ठीक है। मतलब जो पॉलिसीज़, मतलब जो ट्रेजेक्टरी हमें चाइना के साथ, चाइना के तरफ हमें देखने को मिली डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे, ठीक है, मोस्टली फॉरेन पॉलिसीज़ में, कहीं ना कहीं वो ट्रेजेक्टरी जो है हमें जो बाइडन के टाइम पे भी देखने को मिलेगी, क्योंकि अब जो ये ट्रंप अमेरिकन्स का जो पॉलिटिकल बेस है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एक माना जाएगा, ठीक है। वहीं तालिबान की बात करें तो तालिबान आपको पता है अफ़गानिस्तान में काफ़ी एक्टिव रहा है, ठीक है। नाइनटीन ईयर्स पहले आपको पता है वहाँ पे उसका डिक्लाइन हो गया था, लेकिन उसके बाद से वॉलेंस काफ़ी बढ़ी, ठीक है। फिर इस साल लास्ट ईयर फेबररी में एक एग्रीमेंट हुआ अमेरिका और तालिबान के बीच में, जिसमें अमेरिका ने कहा कि वो अपनी ट्रूप्स को विड्रॉ कर लेंगे, लेकिन उन्होंने एक एश्योरेंस मांगी तालिबान से कि वो अफगानिस्तान की सोइल पे किसी को टेररिस्ट टेरर आउटफिट को ऑपरेट करने का मौका नहीं देंगे, ठीक है। दोनों ने जो है एक दूसरे को रिटर्न फॉर रिटर्न किया, ठीक है। तो <clears throat> तो अब आपको पता है कि आपकी पीस टॉक्स चालू हैं दोहा में, कतर की कैपिटल दोहा में। आपको पता है तालिबान और अफगानिस्तान की गवर्नमेंट के बीच में बातचीत लगातार चल रही है, ठीक है। आज फिर से उसका सेकेंड राउंड स्टार्ट होने वाला होगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अब इंडिया के पास मौका है कि वो अपनी आउटरीच अफगानिस्तान और तालिबान में बढ़ा सकता है, ठीक है। और जयशंकर जी ने तो जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है सुब्रमण्यम जयशंकर जी, ठीक है, उन्होंने एक वर्चुअल मोड के तरीके से जो है वहाँ पर जो है अपने आप को एक बार उसको ज्वाइन भी किया था, ठीक है। और वहीं अफगानिस्तान में अगर हम अपनी इन्वेस्टमेंट की बात करें तो 80 बिलियन 80 मिलियन डॉलर्स की जो है इंडिया ने इन्वेस्टमेंट करने का जो है वहाँ पर एक वो किया है, वादा किया है, ठीक है। और उससे पहले ही वो आपका थ्री बिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी कर चुका है इंडिया पिछले दो दशकों में, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा जो इंडिया का जो गेस्ट जो जेस्चर रहता है वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली रहता है हमेशा अफगानिस्तान के लिए, ठीक है। मिडिल ईस्ट की बात करें तो मिडिल ईस्ट में आपको पता है काफ़ी चेंजेस हमें देखने को मिले रिसेंटली, ठीक है। ईरान और अमेरिका की टेंशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ी, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें तो इसराइल और आपके चार अरब कंट्रीज़ हैं, ठीक है, उनके बीच में हमें रिलेशनशिप नॉर्मल होते हुए देखने को मिले, ठीक है। UAE, Bahrain, Morocco and Sudan, ठीक है, इन चारों देशों ने जो है इसराइल के साथ अपने रिश्तों को जो है नॉर्मलाइज कर लिया, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग लैंडस्केप हमें देखने को मिला। तो अब 2021 में इंडिया यही सोचेगा कि जो है मिडिल ईस्ट में अपनी इक्वेशंस को काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से वो हैंडल करे, अपनी फॉरेन पॉलिसी को काफ़ी अच्छे तरीके से हैंडल करे, ठीक है। टर्की जो है अब काफ़ी ज़्यादा अपने आप को थोड़ा बढ़ा चढ़ा रहा है, ठीक है, अपने आप को इस्लामिक वर्ल्ड का एक लीडर जो है टर्की बनाना चाहता है, ठीक है। और इसराइल के साथ उसके रिश्ते कहीं ना कहीं जो है अब ख़राब हो रहे हैं, ठीक है। टर्की ने जो है हमेशा हर देश का जो है क्रिटिसिज्म किया जिसने भी इसराइल के साथ अपने रिश्तों को नॉर्मल किया, ठीक है। और न्यू दिल्ली की बात करें तो दिल्ली इंडिया ने जो है हमेशा से ही अपने रिश्तों को इसराइल के साथ अच्छा रखा, ठीक है। सऊदी और यूएई के साथ जो उनके रिश्ते हैं वो भी काफ़ी अच्छे रहे, ठीक है। ईरान के साथ भी जो है रिश्ते वो काफ़ी अच्छे रहे, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स हमें वहाँ पे दोनों के रिश्तों में देखने को मिले, कमिटमेंट्स भी काफ़ी देखने को मिले, ठीक है। तो बस एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि सी ए ए और एन आर सी, ठीक है, इनका जो इम्पैक्ट है वो उनके टाइज पर ना पड़े, क्योंकि जो आपकी कंट्रीज़ हैं ये काफ़ी आपकी मुस्लिम पॉपुलेशन है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपकी मुस्लिम जो पॉपुलेशन है वो मेजोरिटी है, ठीक है, मेजोरिटी में आपकी यही पॉपुलेशन है। तो कहीं ना कहीं सी ए ए और एन आर सी को जो है थोड़ा ढंग से जो है हैंडल करना पड़ेगा, सी ए और एन आर सी और ये जो आपके रिलेशन है इनको साथ में जो है हैंडल करना पड़ेगा, ठीक है। वहीं रशिया चाइना बॉन्डिंग की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा खतरे वाली बात इंडिया के लिए हो सकती है, क्योंकि इंडिया की और रशिया की जो फ्रेंडशिप है वो टाइम टेस्टेड है, ठीक है। आ, समय के साथ हमेशा रशिया ने हमारा साथ दिया है, ठीक है, हमेशा से कभी उसने हमें अकेला नहीं छोड़ा। तो हमें ये बात ध्यान रखने की हमेशा ज़रूरत है कि अगर हम लोग वेस्ट के साथ अपनी पार्टनरशिप को बढ़ा रहे हैं तो कहीं ना कहीं उस पार्टनरशिप के बीच में हम लोग रशिया को ना भूल जाएं, ठीक है। रशिया और वेस्ट के बीच में अपनी फ्रेंडशिप को बैलेंस करना, एक बैलेंस जो है स्ट्राइक करना, ये जो होगा ये इंडिया की फॉरेन पॉलिसी का एक एसिड टेस्ट होगा, ठीक है। एक एसिड टेस्ट जो होगा ये इंडिया की फॉरेन पॉलिसी का होगा। अगर इसको जो है एक बैलेंस स्ट्राइक करने में न्यू दिल्ली सक्सेसफुल हो जाती है तो कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छी बात ये हमारे लिए होगी, ठीक है। और एनेक्सेशन ऑफ क्रीमिया जो आपका 2014 में हुआ था, उसके बाद से कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं कि झुकाव जो इंडिया का रशिया के प्रति था वो कहीं ना कहीं कम होता जा रहा है, ठीक है। वेस्ट के प्रति इंडिया का झुकाव ज़्यादा होता जा रहा है रशिया के कंपैरिजन में, ठीक है। तो जिसकी वजह से आपको पता है कि आइसोलेशन काफ़ी हो गया था रशिया का इस इंसिडेंट के बाद, जो आपका एनेक्सेशन ऑफ क्रीमिया हुआ था, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म इसका हुआ था, जिसके बाद मॉस्को जो है मतलब रशिया जो है, रशिया काफ़ी ज़्यादा चाइना के साथ जो है क्लोज होता गया, ठीक है। India strong ties with Russia and Moscow was the venue for all India China official and ministerial conversation of the border stand off, ठीक है। आपको पता है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की साइडलाइंस पे रशिया ने काफ़ी ट्राई भी किया कि दोनों देशों के बीच में जो बॉर्डर स्टैंड ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा सॉल्व उसको करने करवाने की कोशिश की, ठीक है। लेकिन एक चीज़ जो रशिया को पसंद नहीं है वो है आपका क्वाड, ठीक है, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, और वहीं इंडो पैसिफिक को तो रशिया जो है एक्नॉलेज ही नहीं करता है, ठीक है। इंडो पैसिफिक कोई चीज़ है भी, इसको तो कभी रशिया ने एक्नॉलेज ही नहीं किया, ठीक है। तो इसी वजह से मैंने कहा था कि वेस्ट और रशिया के बीच में जो है न्यू दिल्ली को एक बैलेंस स्ट्राइक करना पड़ेगा। तो आगे चलते हैं, अब आगे देखते हैं क्या कुछ है। आगे आपका असर्टिव नेबर्स, ठीक है, इंडिया के जो नेबरहुड है उसमें हमें क्या क्या चीज़ देखने को मिली, ठीक है। सी ए ए और एन आर सी काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रहा था लास्ट ईयर के स्टार्टिंग में, ठीक है, जिसके बाद बांग्लादेश की तरफ से हमें थोड़ा सा बैकलैश देखने को मिला, ठीक है। वहीं नेपाल ने जो है अपनी एक, अपनी तो नहीं मतलब हमारी टेरिटरी है वो, ठीक है, इंडिया की टेरिटरी का पार्ट है, उन्होंने जो है अपने मैप में उसको नेपाल की टेरिटरी को दिखा दिया, ठीक है, वो नेपाल की टेरिटरी है, ठीक है। आपकी तीन जगह थे, काला पानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा, ठीक है। इन तीनों जगहों को जो है नेपाल ने अपनी टेरिटरी के अंदर दिखा दिया, ठीक है, जो कि काफ़ी गलत था, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी जो उन्होंने इंडिया का किया, ठीक है। और कोरोना वायरस से रिलेटेड जो है स्टेटमेंट्स भी उन्होंने काफ़ी दी कि जो कोरोना वायरस जो इंडिया से आ रहा है वो काफ़ी ज़्यादा लीथल है, ठीक है। ये काफ़ी ज़्यादा अनएक्सेप्टेबल बात जो है नेपाल ने कही, ठीक है। और इन और इन कंट्रीज़ पे जो है हमें चाइना का इन्फ्लुएंस भी देखने को मिला, चाइना ने जो है इनको अपनी तरफ करने की कोशिश की, ठीक है। इंडिया ने जो है क्लोजली मॉनिटर किया कि इनको यूएस और चाइनीज़ जो कोलैबोरेशन में मालदीव्स और श्रीलंका में देखने को मिली। श्रीलंका जो है वो कहीं ना कहीं अब वहाँ पर आपकी गवर्नमेंट चेंज हुई है तो वो कहीं ना कहीं प्रो चाइनीज़ है, ठीक है, वो कहीं ना कहीं हमें एंटी Indian हम रह, रखने रहने की उसको उम्मीद कर सकते हैं, ठीक है। वहीं मालदीव्स में बात करें तो मालदीव्स में अभी फ़िलहाल एक प्रो इंडिया गवर्नमेंट है, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा इंडिया के अच्छे रिलेशन अब मालदीव के साथ होते जा रहे हैं, ठीक है। तो हमारी कोशिश यही होगी कि 2021 में इन रिश्तों को नई ऊंचाइयों तक लेकर जाएँ, ठीक है। Then aspirational India, ठीक है, 2020 जो है वो आपको पता है कि इंडिया ने आत्मनिर्भर भारत की बात की कि इंडिया जो है आत्मनिर्भर बनना चाहता है, ठीक है। और इंडिया ने जो है आर सी ई पी जो दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेड पैक्ट होने वाला है, ठीक है, उसको साइन भी नहीं किया, जिसको जो है काफ़ी काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट्स ने गलत गलत बताया। उन्होंने कहा कि इंडिया जो है वो आइसोलेशन की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है, वो इनवर्ड लुकिंग जो है इंडिया की पॉलिसी होती जा रही है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। जो हमारा आत्मनिर् आत्मनिर्भर जो हमारी पॉलिसी है वो कहीं ना कहीं हमारे सप्लाई चेन्स को और ज़्यादा रेजिलिएंट बनाने की हमने कोशिश की है, ठीक है। कोई प्रोटेक्शनिस्ट अप्रोच हमारी नहीं है इसमें, ठीक है।
और पता है आपको ये मुश्किल की घड़ी थी, ठीक है, कोरोना वायरस पैंडमिक, हर देश ने जो है काफ़ी मुश्किलों का सामना किया, तो इंडिया ने इस समय पे काफ़ी सबकी हेल्प की। मेडिसिन और प्रोटेक्टिव किट्स की जो सप्लाई है इंडिया ने एक सौ पचास से भी ज़्यादा देशों में की, ठीक है। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन जिसकी डिमांड पूरी दुनिया भर से आई, ठीक है, इंडिया ने जो है उनको पूरी दुनिया में सप्लाई किया, ठीक है। और आयुर्वेदिक की सप्लाई भी इंडिया ने की और बहुत सारे अपने सिटीजन्स को इंडिया ने इवैक्यूएट भी किया। काफ़ी जो अच्छा एक इंडिया ने रोल प्ले किया इस मुश्किल समय में, ठीक है। एक ग्लोबल लीडर की तरह जो इंडिया ने बिहेव किया, काफ़ी अच्छी बात है हमारे लिए, काफ़ी ज़्यादा एक प्राउड मूवमेंट हमारे लिए है ये, ठीक है। तो अब चैलेंजेस और अपॉर्चुनिटीज़ की बात करते हैं कि 2021 में क्या क्या रहने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले रहेगा काउंटरिंग चाइना। चाइना को काउंटर करना ज़रूरत है, बहुत ज़रूरी है, ठीक है, हमारे लिए, ठीक है। India response to the border stand off has been guided by thinking that one has to be stand up to the bully, ठीक है। बॉर्डर स्टैंड ऑफ जो हमारा चल रहा है इतने महीनों से, ठीक है, इंडिया ने काफ़ी अच्छे तरीके से उसको हैंडल किया है, ठीक है। एक बार भी हमने चाइना को ऐसा लगने नहीं दिया कि हम जो है वीक पड़ रहे हैं, हम जो है कमज़ोर पड़ रहे हैं, या उसके पास चाइना के पास अपर हैंड है, ठीक है, हम बैक फुट पे हैं, ऐसा एक बार भी हमने उनको फील नहीं होने दिया, ठीक है। हमने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेटेजिक और लोकेशंस को जो है अपने अंडर भी लिया, ठीक है, चाहे वो आपका काला टॉप हो, ब्लैक टॉप हो, ठीक है, ये सारी चीज़, ये सारी जो आपकी जगह हैं, ये सारी आपकी पैंगोंग सो लेक के सदर्न बैंक में है, ठीक है, वहाँ पे है आपकी सारी। तो इंडिया ने जो है इनको अपने अंडर में भी लिया था, ठीक है। अगस्त की बात है, लास्ट अगस्त की, अगस्त के लास्ट वाले फेज़ की बात है ये, ठीक है। तो the stand off has reinforced Nehru's belief in 1963 that India needs external aid in adequate measure, ठीक है। मैंने आपको कहा था ना इसके बाद हम आगे जाके करेंगे कि ये external aid in adequate measure, ठीक है, ये आज के कॉन्टेक्स्ट में कैसे आ, है इम्पोर्टेंट, ठीक है। तो वही है कि हमें चाइना को काउंटर करने के लिए, ठीक है, सपोर्ट की थोड़ी ज़रूरत पड़ेगी। US, Japan, Australia besides Europe Europe leaders जैसे फ्रांस, जर्मनी एंड यूके, ठीक है। ये सारे जो देश हैं इंडिया के काफ़ी अच्छे रिश्ते उनके साथ हो गए हैं, यूएस के साथ, जापान के साथ, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के साथ, और फ्रांस, जर्मनी और यूके के साथ तो हमारे रिश्ते थे ही अच्छे, ठीक है। फ्रांस के साथ पता है आपको काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के साथ हमने काफ़ी ज़्यादा अभी एग्रीमेंट्स भी साइन किए हैं, mutual logistic support agreement sign किया है हमने। यूएस के साथ तो हमारे हुआ है, बैका समझौता भी हुआ है, ठीक है। देन जापान तो है ये काफ़ी अच्छा देश है जापान, मैं पर्सनली बहुत पसंद करता हूँ जापान को, ठीक है। लेकिन <clears throat> इंडिया को जो है अपनी एक स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को बनाए रखना होगा, ठीक है। किसी इन देशों के किसी भी इन्फ्लुएंस में आके इंडिया को कोई स्टेप लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सपोर्ट ठीक है, सपोर्ट तक बात ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, दोस्त दोस्त की मदद करता है, लेकिन स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी इंडिया को जरूर बना के रखनी पड़ेगी, ठीक है। देन हाई टेबल यूएन, ठीक है, आपको पता है कि इंडिया की जो दो साल का स्टिंट रहने वाला है, ठीक है, यूएनएससी में, सिक्योरिटी काउंसिल में, ठीक है, नॉन परमानेंट मेंबर के तौर पे आठवीं बार इंडिया जो है यूएनएससी का मेंबर बनेगा, ठीक है, नॉन परमानेंट मेंबर, ठीक है। तो इंडिया जो है काफ़ी एक अच्छा रोल प्ले करने की कोशिश करेगा, ठीक है। तिब, जो तिब्बत वाले टॉपिक को जो है इंडिया ज़रूर केयरफुली जो है अपनी पोजीशन स्टैंड लेने की कोशिश करेगा। ताइवान then क्योंकि आपको पता है ताइवान जो है अपने आप को एक अलग देश कंसिडर करता है, लेकिन जो चाइना है वो उसको कहता है कि वो ताइवान जो है वो चाइना का ही पार्ट है, ठीक है। Then Iran Saudi rivalry rivalry, ठीक है। Then Bangladesh और म्यांमार का जो आपका रोहिंग्या को लेके जो आपका इशू चलता रहता है, क्राइसिस जो चलता रहता है, ठीक है, उसको लेके करेंगे कुछ ना कुछ। और यही कोशिश रहेगी कि जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है उसको ख़त्म करने की कोशिश करें, ठीक है। पाकिस्तान को आइसोलेट करने की कोशिश करें, क्योंकि जो पाकिस्तान है वो टेररिज्म को लगातार बढ़ावा देता रहता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उसको संभालने की ज़रूरत है, ठीक है, जो कि एफ ए टी एफ काफ़ी अच्छा काम अभी कर ही रहा है, ठीक है। तो इंडिया को जो है यू एन एस सी में भी अपना रोल प्ले करना पड़ेगा, जिसके बाद जो है काफ़ी लगाम हम इस पर लगा सकें, ठीक है। वहीं फ्रेंडशिप विद यूएस, ठीक है, और ट्रंप के साथ हमारी फ्रेंडशिप काफ़ी अच्छे एक लेवल तक गई, ठीक है। तो हम यही उम्मीद करेंगे कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के आने के बाद जो हमारी फ्रेंडशिप है वो ऐसी ही बनी रहे और अच्छे और हाई लेवल पे जाए वो, ठीक है। काफ़ी हमें नुकसान हमें ना देखने को मिले। और क्वाड जो जिसमें इंडिया पर्सनली काफ़ी इंटरेस्टेड है उसको जो है हम स्ट्रेंथन कर सकें, ठीक है। और जो इंडो पैसिफिक है उस पर जो स्ट्रेटेजी है हम उसको क्लियरली डिसर्न कर सकें, ठीक है। और अपनी पैस अपनी पॉलिसी को भी जो है काफ़ी अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट कर सके, ठीक है। New Delhi will build on its deepening strategic and defence ties with the US and would want to resolve trade and visa issues, ठीक है। तो डिफेंस टाइज ऑलरेडी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, उनको अच्छे लेवल तक ले जाने की कोशिश रहेगी हमारी। स्ट्रेटेजिक टाइज को भी काफ़ी अच्छे लेने की कोशिश हम करेंगे, ठीक है। वीज़ा इश्यूज़ को डेफिनेटली टैकल करने की ज़रूरत है, क्योंकि वीज़ा वीज़ा एक काफ़ी ज़्यादा Important topics था, ठीक है। डोनाल्ड ट्रंप जो थे वो हमेशा वीज़ा रेस्ट्रिक्शन लगाते रहते थे, ठीक है। तो हम यही उम्मीद करेंगे कि जो बाइडन के टाइम पे हमें ऐसा कुछ ना देखने को मिले। Then wooing Europe, ठीक है। तो यूरोप अब काफ़ी एक सिग्निफिकेंट प्लेयर बनता जा रहा है धीरे धीरे। हमने अब यूरोप से स्टार्ट किया है क्योंकि आपको पता है कि छब्बीस जनवरी आने वाला है रिपब्लिक डे, ठीक है। रिपब्लिक डे पे जो हमारे चीफ गेस्ट होने वाले हैं वो हमारे यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है। बोरिस, यूके के नहीं मतलब ब्रिट उसके वहाँ के ब्रिटेन के, ठीक है, आपके बोरिस जॉनसन वो आने वाले हैं, ठीक है, हमारी चीफ गेस्ट बन के रिपब्लिक डे पे, ठीक है। और ये पॉसिबिलिटी है कि इंडिया ईयू समिट जो है वो अब करी कराई जा सकती है, ठीक है, मई में, ठीक है। तो हमें यही उम्मीद है कि यूरोप के साथ भी हमारे रिश्ते अच्छे होने वाले हैं। और आपको पता है कि ईयू जो है वो अभी पिछले कुछ समय में चाइना का काफ़ी क्रिटिक रहा है, यूके भी काफ़ी चाइना का क्रिटिक रहा है। तो हम जो है इस इस बात का फ़ायदा उठा के जो है अपने रिश्तों को अच्छा करने की कोशिश कर सकते हैं। Then engaging with neighbour, ठीक है, नेबर्स के साथ तो हमें अच्छा काम करने की ज़रूरत है। हमारे इमीडिएट नेबर में हमें हमें जो है अपने रिश्तों को सुधारने की डेफिनेटली ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि हमारे पड़ोस में ही हमारे दुश्मन बैठे हों, ठीक है। नेपाल के साथ हमारी फ्रेंडशिप काफ़ी अच्छी रही है हमेशा से, तो हम यही उम्मीद करेंगे कि ये पीपल टू पीपल कनेक्शन जो है नेपाल और इंडिया का, ठीक है, ये लूज़ ना हो जाए, ये खो ना जाए कहीं, ठीक है। हम अपने रिश्तों को जो है अच्छा अच्छा करने की ज़रूरत है। जो भी इश्यूज़ हैं, ठीक है, उनको हम पीसफुली रिजॉल्व कर सकते हैं बातचीत के ज़रिए, ठीक है। हर बात पे रेटोरिक या कोई यूनिलेटरल स्टेप लेने से कुछ होगा नहीं, ठीक है। और ईरान के साथ रिश्तों को अच्छा करने की डेफिनेटली हमारी कोशिश रहेगी। हमें उम्मीद है कि जो बाइडन जब आएंगे तो वो ईरान के ऊपर सैंक्शन हटाएंगे, जिसके बाद हमारे रिश्ते और अच्छे हाइट हाइट तक जा सकते हैं। हम यही कोशिश करेंगे कि चाइना का जो इन्फ्लुएंस अब ईरान के ऊपर बढ़ रहा है धीरे धीरे, तो आपको पता है कि ईरान और इंडिया के बीच में एक डील हुई थी जिसमें इंडिया जो एक रेलवे लाइन का सेटअप एक निर्माण करने वाला था, ठीक है, रेलवे लाइन वो जो था उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम जो है इंडिया की तरफ से लग गया, क्योंकि सैंक्शन ईरान के ऊपर काफ़ी लगे हुए थे, ठीक है, तो इस वजह से जो है इंडिया की तरफ से काफ़ी टाइम लग गया। इस बात का फ़ायदा उठाते हुए जो है चाइना ने ईरान के साथ डील कर ली और ईरान ने फिर पता नहीं क्या हुआ ईरान को, ईरान ने उस उस रेलवे लाइन की डील को कैंसिल कर दिया कि हम जो है खुद से इस लाइन का निर्माण कर लेंगे। तो ऐसी चीज़ों को आगे रोकने से होने से हमें रोकना होगा, ठीक है। और वहीं साउथ एशियन कंट्रीज़ में हमें अपने इन्फ्लुएंस को, मतलब अपनी दोस्ती को और बढ़ाने की हमें कोशिश करनी पड़ेगी, ठीक है। वैक्सीन डिप्लोमेसी एक काफ़ी अच्छा एक हो सकता है, ठीक है। आपको पता है जो इंडिया है वो पूरी दुनिया में सबसे बड़ा एक ड्रग मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, फार्मेसी ऑफ the world है इंडिया। तो कहीं ना कहीं अपनी वैक्सीन डिप्लोमेसी का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है, सबकी मदद करते हुए ताकि सब पूरी दुनिया जो है वो कोरोना से बाहर आ सके, ठीक है। इंडिया जो है एक ग्लोबल लीडर की जगह को इंडिया गेन करने की कोशिश करेगा, ठीक है, और एक ग्लोबल रिकग्निशन इंडिया जो है पाने की डेफिनेटली कोशिश करेगा, अपने रिश्तों को अच्छी करने की कोशिश करेगा, ठीक है, ग्लोबल not just aspirational, ठीक है। तो आपको पता है for long India has played the role of an emerging power with ambitious with ambitions to play the role of a global power. In 2021 in New Delhi will host the BRICS summit. BRICS summit हम होस्ट करवाने वाले हैं, then G twenty summit and India Africa forum summit, ठीक है। तो इतने सारे इंपॉर्टेंट समिट्स जो है इंडिया का इंडिया का पार्ट होने वाली हैं। तो हम यही उम्मीद करेंगे कि इन समिट्स के ज़रिए हम जो है अपनी दोस्ती को और अच्छे लेवल्स तक लेके जाएँ हर हर देश के साथ, ठीक है, जितने भी इंडिया के एडवर्सरीज हैं उनको काउंटर कर सकें। As India looks ahead in 2021, External Affairs Minister S. Jaishankar may have taken a leaf out of Nehru's playbook. ठीक है, आपको पता है इन the India वे एक काफ़ी फेमस बुक जो है एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जो हमारे सुब्रमण्यम जयशंकर साहब है उन्होंने प्रिंट करवाई थी, उनकी उनकी बुक है वो, ठीक है। तो उसमें उन्होंने लिखा हुआ है many friends few foes, great goodwill, more influence, that must be that must be achieved through the India way, ठीक है। तो उसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि बहुत सारे दोस्त, कुछ दुश्मन, एक एक महान गुडविल, ठीक है, और एक मोर इन्फ्लुएंस, ठीक है। तो ये सब जो है इंडिया को अचीव करने की ज़रूरत है थ्रू the India वे, ठीक है। और अगर इस साल की बात करें तो पिछला साल जो आपका गया वो था आपका ईयर ऑफ रैट, ठीक है, चाइना का साल था वो। इस साल आपका है ईयर ऑफ ऑक्स, ठीक है। तो ऑक्स आपका हार्ड वर्किंग होता है हमेशा से, ठीक है, and fully feel the weight of the responsibilities, अपनी जिम्मेदारियों का उनको पूरा पूरा आभास रहता है ऑक्स को हमेशा से, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हम उम्मीद करेंगे कि अगर ये ऑक्स का ईयर है तो ये इंडिया का ईयर प्रूव होना चाहिए, क्योंकि इंडिया जो है वो हमेशा से काफ़ी ज़्यादा मेहनती एक देश रही एक देश रहा है, ठीक है, और हमेशा से जो है इंडिया को अपनी जिम्मेदारियों का आभास भी रहा है, ठीक है। जैसे कि हमें कोरोना के टाइम पे देखने को भी मिला। इंडिया ने हर सब हर देश की जो है मदद की, ठीक है। तो thank you so much, I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, ये टॉपिक आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा, ठीक है। और अगर आप आरसीईपी के बारे में डीप में जाना चाहते हैं तो इसको लेके एक सेपरेट वीडियो हमारे प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है, ठीक है, उसको जाके आप देख सकते हैं, आपकी अंडरस्टैंडिंग उससे एनहेंस हो जाएगी, ठीक है। तो तब तक के लिए thank you so much, subscribe Achieve IAS and join us on Telegram. Thank you.